उत्तर प्रदेश में अगर बिजय की सरकार बनी और योगी मुख्यमंत्री बने उत्तर प्रदेश छोड़ दूगा अगर कोई तो मनेगा योगी से मेरी कोई दूश्मनी तो है नहीं किस तरह से चीजे देख रहे हैं जस तरह से यूपी में ओवएसी आ गए हैं और लगातार उनका भी बयान आया कि मुख्यमंत्री कि तो मतलब मुख्यमंत्री तो हमारे मजनू हैं और यह सारी बाते करें तो सर क्या लग रहा है कि यूपी का चुनाओं किस तरह होने वाला है और वैस्टी की अचानक से एंट्री होई है नहीं असल में वैसी आए या इससे पहले भी ब पा रहें फर्माईशैं иतनी लंभी-लंभी कर रहें तो ऐसे मांगने से नहीं होता ना कि आप आप करके मांगना ऐसी जो आप यहां भीत मांग रहे हैं कटोरा लेकर और के आए राबाद से यह कोटोरा हैईरक नहीं घूंदे वाई, कि वहाँ पर तिरंगाना में मुस्लिम मुखमंतरी हो, यही जब मालूम है कि उत्तरबर्देश की फजा खराब है, उत्तरबर्देश के हालाद अच्छे नहीं है, यहाँ बहुत मुश्किलों से ये कुरोना की वज़े से हिंदु-मुस्लिम एक हुए थोड़ा सा, दुसरे के दुखतत में शरीख हुए, उस से थोड़ी सी मुखबतें बढ़ीं, तो यह फिर से एक आगए, वो मजनू है, मैं लैला हूँ, भी लैला है, तो मेरे अंगने में तुम्हारा क्या गाम है, लैला है तो महीं मजनू ढून लिए इतनी दूर आने की क्या दरूरत ह हुँ, हाँ, उनको यह मालू होना चाहिए है कि लैला हु, मजनू जो से वो एक इख लाकी करेने वाले से, ऐसा नहीं था कि एक आंधरा करेने वाला हो एक यूपी करेने वाला हो, यूपी में बहुत सी लाइरा है, पहले से गूह नहीं है, सर ये जो चुनाव होना है 2022 में तो उसको अधरवाइस लोग ले रहे हैं उसके यह मक्सद नहीं है कि योगी अगर आए अगर हमारी नाधानी से योगी आए तो इसका मतलब फिर मतलब यह है कि मेरे लिए किलकत्ता ही ठीक है हम किलकत्ते में रहते हैं किलकत्ता अपना वापस चले जाएं यहां कोई मकसद नहीं है जब ही एक कोई शैतान आए बहकाए और पुरा सब खराब हो जाए लक्षन इसका फाइदा क्या है अच्छा सर यूपी में जिस तरह से अभी एटेस वाली कारवाई हुए जी उसको लेकर सर क्या कहेंगे क्योंकि हम तो हम तो वैसी को ढूंड रहे हैं कि वो आएं और जाएं वहां बाला करेंग और वहां काकोरी वहां पता करें पूछें आप अपने मजनू से पूछें लैला लैला पूछें अपने मजनू से कि तो तुम्हारे यहां इस ऐसा हो गया क्यों हुआ इसकी जिम्मेदारी कि हमारी रहे गई बोल नहें कोई लेना नहां नहीं स्यासिया दैना हम करे हम आपका एक बयान कि उप एटिस कहीं हमें भी किसी दिन नातंगवादी बता के ग्रफतार ना करें तो कोई भरोसन नहीं है मैं तो वह पहले मैंने शेर का था सुप्रिम कोर्ट में मैंने पढ़ा था उन दिनों करीं पंदरा साल पहले जिए ब्यस्टिस काड़ काड़ी हुआ करते हैं महां पर लुम दिनों तिक मुशारा हुआ तो म मैं अभी हाली में कोकर भी लेके आया हूँ और कोकर से कम बनने लगे हैं हाँ मैंने वापस कर दिया कोकर भई मैंने कर रखना भी उत पर भी हमारा शेयर बहुत पुराना है कि बस इतनी बात पर उसने हमें बलवाई लिखा है हमारे घर के एक बरतन पर आई एस आई लिखा है वो तो बाकाइदा भी नहीं मालू होते है अलकाइदा भी कहां जिरे जाएंगे